16 दिसंबर 1927, फैजाबाद जेल। अब यहाँ पर रामप्रसाद बिस्मिल जी अपनी माता को पत्र लिख रहे हैं 16 दिसंबर 1927 को और जेल है फैजाबाद। पूजनीय माता जी, सादर चरण वंदना। इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तथा सुख की इच्छा नहीं है। केवल एक इच्छा है, वह यह कि एक बार श्रद्धापूर्वक तुम्हारे चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना लेता, किंतु यह इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती, क्योंकि शीघ्र ही मेरी मृत्यु का संवाद सुनाया जाना है। अर्थात जल्दी ही मेरी मृत्यु का, मृत्यु की जो सूचना है वह आने वाली है। माँ, मुझे विश्वास है कि तुम यह समझकर धैर्य धारण करोगी कि तुम्हारे पुत्र ने माताओं की माता भारत माता की सेवा में अपना जीवन समर्पित कर दिया है। जब स्वाधीन भारत का, स्वाधीन मतलब स्वतंत्र, आजाद भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो किसी पृष्ठ पर उज्जवल अक्षरों में माँ तुम्हारा नाम अवश्य लिखा होगा। जन्मदात्री वर दो की अंतिम समय भी में भी मेरा हृदय दृढ़ रहे और तुम्हारे चरण कमलों में प्राण अर्पित करता हुआ शहीद हो जाऊं। तुम्हारा बेटा राम प्रसाद बिस्मिल। अब आगे बढ़ें। अशफाक उल्ला खां हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक थे, जिनका उद्देश्य सशस्त्र यानी हथियारों के साथ संघर्ष कर भारत मां को आजाद करवाना था। जब उन्हें काकोरी कांड में फांसी की सजा सुनाई गई, तब उन्होंने कहा था कि यह एक विडंबना है कि जो हमें सालों से लूटते आए हैं वे हमें लूट के अपराध में सजा सुना रहे हैं। काकोरी कांड में चार क्रांतिकारियों को फांसी हुई।